कॉंग्रिस महासचेव शरक्ति सिंग वागहिल ने चंदिगर में प्रेस कॉंफरेंस करके बीजेपी पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि हर्याना की भूमी एतिहासिक है बीजेपी की राजनेती की जमीन है ही नहीं जबकि कॉंग्रिस की राजनेती की जमीन है शरक्ति सिंग गोहिल ने कहा कि अमित शाह का बेटा तो अमीर हो जाता है और हर्याना का युवा जब रोजगार मागता है तो इसको पकोड़ा रोजगार देने की बात की जाती है हर्याना की भूमी आितियासिक भूमी है यहां के प्यारे लोग मुझे विश्वास है कि अपने तराजू में दोनों चीज उन्हों ने देखी है उनको रखेंगे जजबात के साथ खिलवाड करके चाहे राम का मरे चाहे रहीम का मरे मेरी वोट बैंक भरे ऐसी राजनीती भाजपा की जो है जजबात के खिलवाड की एक और है और दूसरी और और उसके लिए हम क्या सेवा कर सकते हैं वो बात लेके कांग्रेस पार्टी इस चुनावी मैदान में है एक और जो विकास की राजनीती की बात करती है वो भाजपा मॉडल जहां पे उनके चहीते लोगों के महल सौने के हो सकते है जहां अमीद शाह के बेटे की कमपनी जो कुछ हजार रुपिय की हर साल नुकसान करने वाली पचास हजार में से शासन आते ही असी करोड की बन जाती है और हरियाना का कोई यूवा रोजगार मांगता है तो उसे कहता है कि पकोड़े बनाना भी पकोड़े बेचना भी एक रोजगार है एक वो मॉडल है और एक हमारा मॉडल है जहां हम शासन में थे आप सब ने देखा है आप पत्रकार बंदू भी जो हमारी सबसे ज़्यादा टिका करते थे उसको हम पास बिठा के सबसे पहले चाय पिलाते थे जब शासन में रहते थे हमने कभी किसी के साथ वो व्यहवार नहीं किया और सब का सम्मान किया